ये वीडियो आगे देखने से पहले मैं आपको पहले ही अलर्ट कर रहा हूँ कि Google maps के इस ऑप्शन का मिसयूज़ मत करना। तो चलिए वीडियो की ओर। हेलो एवरीवन, हमारे YouTube channel tech R L P B में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम Google maps के बारे में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी आपके सामने लेके आए हैं। आप सभी Google maps को यूज़ करते होंगे। छोटे डिस्टेंस से लेकर बड़े डिस्टेंस तक हम Google map की सहायता से आसानी से कवर कर सकते हैं। और हम ये भी देख सकते हैं कि हमारे नियर बाय में कोई स्टोर है, कोई मेडिकल, कोई हॉस्पिटल या कोई होटल है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि जैसे हम किसी भी लोकेशन को ऐड करते हैं Google map में और वो गलती से थोड़ा इधर-उधर या मतलब गलत जगह पे हम ऐड कर दें तो उसको रिमूव कैसे करते हैं, उसको एडिट कैसे करते हैं, आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे। तो हमारी वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखिए और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर यहाँ पे देख पा रहे होंगे, हमने एक लोकेशन Google maps पे ऐड करनी थी कौशिक स्टोर्स के नाम से, बट हमारे पास ये गलती से कौशिक एंटरप्राइज और कौशिक स्टोर दो नाम से ऐड हो चुकी है ये लोकेशन। तो वैसे तो ये नियर बाय में ही है एक दूसरे के, तो जो विजिटर हैं उनको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट फिर भी Google map पे अगर आपको स्टोर इफ़ेक्टिव करना है तो एक ही लोकेशन वहाँ पे होनी चाहिए। अब जैसे हम यहाँ से कौशिक एंटरप्राइज को रिमूव करना चाहते हैं तो हम सिंपली क्या करेंगे, इस लोकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। आप ये लोकेशन ऊपर सर्च बार में भी सर्च कर सकते हो, अदरवाइज़ आप लोकेशन के ऊपर जाके भी एडिट कर सकते हो। जैसे मैं सबसे पहले यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा नीचे एक इंटरफेस खुल के आएगा जो इस लोकेशन से रिलेटेड है, तो हम इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पे इस लोकेशन के बारे में सारी इंफॉर्मेशन आ चुकी है। तो अभी हम यहाँ पे आप तीन डॉट देख पा रहे होंगे राइट हैंड साइड में ऊपर, इस पर क्लिक करते हैं और सामने सुजेस्ट एंड एडिट नाम से एक ऑप्शन आ रहा है, हमें सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से इस लोकेशन की मतलब एडजस्टमेंट भी कर सकते हो और इसको आप प्रॉपरली रिमूव भी कर सकते हो। जो आप देख रहे हो क्लोज और रिमूव, अगर आपने इस पर क्लिक कर दिया तो ये यहाँ से लोकेशन हट जाएगी। हाँ, तुरंत नहीं हटेगी, बट ये है कि थ्री वर्किंग डेज़ के अंदर ये लोकेशन आपकी यहाँ से रिमूव हो जाएगी। और अगर आप इस लोकेशन को रिमूव नहीं करना चाहते बट इसकी लोकेशन जहाँ पे इस टाइम है उसको थोड़ा एडजस्ट करना चाहते हो या इसका नाम चेंज करना चाहते हो तो आप चेंज नेम और अदर डिटेल पे क्लिक करिए।
यहाँ पे आप इसका नेम, कैटेगरी या इसकी लोकेशन, जो मैप पे इसकी एग्जैक्ट लोकेशन है उसको आप left right up and down करके चेंज कर सकते हैं, जैसे मैं आपको करके दिखा रहा हूँ यहाँ पे। अब जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तो मैं इसकी लोकेशन को कहीं भी एडजस्ट कर सकता हूँ, left right up and down ये हम मूव कर सकते हैं और ऊपर से हमें ओके बटन दबाना पड़ेगा। अभी फ़िलहाल मैं इसको चेंज नहीं कर रहा हूँ तो मैं ओके बटन नहीं दबाऊंगा। बट I hope आप सभी को ये वीडियो समझ आ गई होगी। ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे channel tech R L P B को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। बाय।